हेलो दोस्तों कैसे हैं हम लोग आज अपना लाइट जो पढ़ रहे हैं उसका सेशन को आगे बढ़ाते हैं दोस्त हम लोग पीछले वीडियो में रिफ्लाक्शन के बारे में सारा पढ़ें फ्लेइन मीरिर पढ़ें पढ़ें कौर केंए क्समें फिरुण पढ़ें मिरेश पढ़ें घॉर मैंगरिल्यसद पढ़ें इमेजिज कैसे फॉर्म होता है वह पढ़ें पृछू और कुछ प्रावलम भी तो अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्त रिफ्रैक्शन तो रिफ्रैक्शन क्या होता है रिफ्रैक्शन को हम लोग बोलते हैं दोस्त हिंदी में अपवर्तन अपवर्तन क्या होता है रिफ्रैक्शन क्या होता है तो अगर हम लेमेन भासा में बोलें एकदम बेसिक्स की तरह बात करे तो light का मुढ़ना, यहीं कि bending of light is known as reflection, तब आप हमसे पूछेंगे कि sir, light कैसे मुढ़ जाता है, light तो sir ऐसे आ रही है, देखी रोशनी जल रही है, light मुढ़ कैसे रही है, तो light ऐसे नहीं मुढ़ती दोस्त, light के speed भी हम लोग जानते हैं, तकरीबन 2.99 करके हम लोग पहसे लेते हैं, 3,00,000 km पर second की speed से यह मूव करती है, तो यह bend कैसे करती है, अब कैसे bend करीती है, अगर हम यूँ कहें, कि light जब एक medium से दूसरे medium में जाती है, तो आप बोलेंगे sir, medium का मतलब क्या होता है, medium जैसे अभी हम लोग के सामने air है, ठीक है, air एक medium हो सकता है, माध्यम, व हो ही अगर हम पानी रख दें, एक मग पानी रख दें या एक बाल्टी पानी रख दें, एक जग पानी रख दें, तो वो एक अलग medium हो सकता है, नदी हो सकता है, तलाव हो सकता है, या यूँ कहें कि ये कोई glass रख दें, क्या करेंगे, glass रख दें, transparent glass होता है न, glass slab होता है, उसमें रख दें तो आप क्या देखेंगे कि light जब एक medium से दूसरे medium में आती है तो वो bend करती है तब आप पूछेंगे sir कैसे bend करती है तो हम बोलेंगे कि भाईया इसका जो speed है वो घड़ जाता है इसकी एनरजी कुछ घड़ जाती है इसलिए बेंड गर जाती है तो आप बोलेंगे सर समझ मिनी है सिंपल एक एक्जाम्पल देते हैं माल लेते हैं आप सड़क पे जा रहे हैं आपकी गाड़ी की स्पीड बहुत अच्छी है आप उस रास्ते पे होते हैं ट्रैफिक बहुत होता है आप क्रॉस नहीं कर पाते हैं आप इगाड़ी की स्पीड कम हो जाती है फिर धीरे धीरे करके आप उस ट्रैफिक से बाहर निकलते हैं और क्या देखते हैं कि आप इगाड़ी रोड फिर आपको साफ मिलता है आप गाड़ी को फिर तेज भगा लेते हैं जब गाड़ी आप तेज भगा रहे होते हैं तो क्या होता है पहले तेज थी फिर slow हुई because of traffic and then इसकी speed तेज हो गई what does it mean it means कि जैसे उसको traffic मिलती है तो वो slow हो जाती है फिर again it regains its speed अपना ठीक वही philosophy यहाँ पिलागव होता है reflection भी बिल्कुल वैसा ही है light move कर रही है अगर सामने में कोई दूसरा medium डाल देंगे तो वो bend करेगी फिर जब उससे निकलेगी तो अपने उसी रफतार से निकलेगे जैसे कुछ example हम आपको बताए है जैसे हम आपको भी बताए है आप समझने की कोई करें medium में कैसे light पास करती है जैसे मान लेते हैं यह एक glass slab है क्या है glass slab है light अगर आती है ऐसे तो क्या होगा actually होना क्या चाहिए था light को ऐसे पार कर जाना चाहिए था बट light इससे नहीं आती है ठीक है light ऐसे नहीं आती है light bend करती है तो इसी को क्या बोलते है bending of light bending of light is known as what reflection क्या बोलते हैं इसको reflection reflection of light light इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त अपवर्तन प्रकास का अपवर्तन दोस्त प्रकास का अपवर्तन चीक है इसको ऐसे बोलते हैं यानि कि जब light एक medium से दूसरे medium में ते medium कैसा हो सकता है आप यह भी तो बोल सकते हैं सर लाइट जो यह ग्लास लाइब या पानी इससे होकर हवा में जाए एक दम संभव है तो जब एक medium से दूसरा medium यानि कि dancer medium यानि कि medium कि तरह और गया दो तरह का हो गया एक हो गया रेरर रेरर मेडियम दूसरा हो गया डेंसर मेडियम रेरर क्या बोलते हैं वीरल माध्यम और dancer क्या बोलते हैं सघन माध्यम यानि कि वीरल माध्यम और सघन माध्यम यानि जब जैसे air air और water को देखेंगे तो किसकी density अधीक है पानी की density अधीक है तो जिसकी density अधीक हो कि उसको अम लोग डेंसर बोलेंगे तो पानी क्या हो गया पानी क्या हो गया dancer medium हो गया और हवा क्या हो गया rare medium हो गया अब पानी और glass slab ले लेंगे तो glass slab क्या हो गया solid हो गया यानि ज़्यादा density है उसकी यानि वो dancer medium हो गया पानी हो गया lighter medium clear है दोस्त तो इस तरह से हम लोग medium decide करते हैं जो जिदना ज़्यादा density जिसकी अधीक होगी वो dancer medium कहलाएगा जिसकी density कम होगी वो rare medium कहलाएगा clear है यहां तक यानि कि हम लोग क्या समझे कि light bend तभी करती है जब उसकी velocity कम होती है उसकी energy घटती है तब वो क्या होगा हम लोग क्या आते हैं ठक जाते हैं इसका मतलब क्या रहा है हम ठक रहे है हमारी energy घट रही है इसलिए शुरू में हमारी speed अधीक थी जब energy lose किये घट गई हमारी speed भी घटी energy भी घटी धीरे हो गए फिर कुछ खाए पिए energize हुए फिर तेज दोडे यही चीज light के साब भी ह होता है ठीक है तो अब हम समझेंगे reflection कैसे होता है reflection कैसे होता है reflection का तीन नियम होता है कौन कौन होता है तीन नियम हम लोग समझने कोस्ट करते हैं समझने की कोजिस करते हैं दोस्ते रिफ्लेक्शन क्या बोलता है कि अगर कोई light अगर कोई light एक medium से दूसरे medium में जाती है अगर हम यू कहें कि rare medium से dancer medium में आती है तो मान लेते हैं ये एक divider है जो कि दो medium को segregate कर रहा है उपर में हम अगर हम rare medium मान लेते हैं नीचे में अगर हम dancer medium मान लेते हैं तो light जब आती है rarer medium से dancer medium में तो हम जानते हैं कि जिस point पे आती है उसको हम लोग point of incidence बोलते हैं ठीक है तो अगर इसको इसके उपर एक हम लोग normal draw कर दें तो क्या हो गया यह हमारा mm dash अगर मान लेते हैं कि एक boundary है जो कि rare medium और dancer medium को bifurcate करती है यह हमारा normal है यह हमारा light incident कर रही है तो आप क्या करेंगे यहाँ देखेंगे light कैसे अगर light आ रही है तो उपर वाले section क्या बोलेंगे plane of incidence plane of incidence इसको क्या बोलते हैं दोस्त plane of incidence इसको बोलते हैं plane of reflection plane of plane of reflection बोलते हैं plane of incidence बोलते हैं क्यों क्योंकि light इसमें आती है और इसमें आकर bend करती है ठीक है तो normal तो हमारा ऐसे ही रहेगा तो light क्या करती है कहता क्या है कि plane of incidence और plane of reflection ये दोनों क्या है हमारे space पे एक ही तरफ दिख रहे हैं मतलब ये दोनों एक ही plane में होंगे plane of incidence और plane of reflection दोनों एक ही plane में होंगे ये पहला नियम बोलता है ठीक है पहला नियम क्या बोला दोनों सेम प्लेन में होंगे क्या बोलता है सेम प्लेन कौन प्लेन ओफ इंसिडेंस और plane of reflection यानि कि P I and P R along with normal ये तीनों क्या होंगे सेम प्लेन में होंगे नौर्मल इंसिडेंस और रिफ्रेक्शन ठीक है दूसरा नियम क्या बोलता है अगर light एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आ रही है तो इसके frequency में कोई बदलाव नहीं होगा क्या बोलता है no change in frequency no change in frequency तो क्या होगा frequency में कोई बदलाव नहीं होगा तो बदलाव कहा होगा change in velocity change in velocity होगी यह इसकी velocity में बदलाव होगा दूसरा क्या होगा change in wavelength change in wavelength wavelength बोले को color के लिए for color यह क्या होगा इसमें बदलाव होगा पहला क्या बोले दोनों plane सेम होगा दूसरा frequency में कोई change नहीं होगी velocity में बदलाव होगा wavelength में बदलाव होगा color के लिए जो हम लोग color बदलता है तो उसमें इसको हम लोग पकड़ेंगे तीसरा क्या law बोलता है यह law of reflection है क्या है दोस्ट law of reflection है दोस्ट अपवर्तन के नियम क्या बोलते है इसको अपवर्तन के नियम अपवर्तन का नियम इस तरह से अपवर्तन होता है तीसरा तीसरा बोलता है, अब समझ यह इसको यह incident ray है incident ray है और यह क्या है refracted ray, तब नाम एक बार फटाफट रख दिया जाए, मालो point o है यह n है, यह a है इस point को अगर b रख दिया जाए, तो क्या हो जाएगा n dash लिख देते हैं इसको तो a o जो है incidence ray है incident ray इसको क्या बोलते है रिफ्रेक्टेड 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 इसको क्या बोल देते हैं normal इसको क्या बोलते है point of incidence ठीक है इस angle को बोलते है I इसको क्या बोल देते है R ठीक है तो क्या बोलते है third law sine I upon sine R is equal to constant यह देने वाले कौन थे snails आप थे इसको snails law भी बोलते हैं दोस्त, देने वाले कौन थे snails आप थे, मतलब अगर यह medium fix है और यह medium भी है तो कभी भी अगर आप check करेंगे तो यह जो sine R का जो ratio है यह हमेंसा constant होगा मतलब light उतनी ही bend करेगी इस medium में, अगर हम rarers, यह medium, मान लेते हैं यह air है यह air है और यह glass है तो हमेशा अगर इसी तरह glass है तो हमेशा bending का जो system कितना bend करेगा, यह हमेशा इसी तरह से bend करेगा यह हमेशा constant रहेगा चाहिए, तो किसी angle से भी आप इसको bend करवाईए, अगर आप i को बढ़ाएंगे, तो यह तर आर भी उस बढ़ेगा या घटेगा ठीक है, तो अब यहाँ पर यह bend कैसे होता है अब आप समझेए, bend होने के लिए क्लिए क्लिए होता है जब कोई light rarer से dancer में आती है light जब rarer से dancer में आती है मतब viral माध्यम से सघन माध्यम में आती है उपर में क्या है, viral माध्यम है और नीचे क्या है सघन माध्यम है यानि कि light जब viral से सघन में यानि कि rarer to dancer आती है तो क्या होता है यह अपने normal की तरफ bend हो जाती है यह क्या है, normal है normal है, normal की तरफ bend हो गई आना चाहिए था इसको ऐसे इसको थोड़ा clean मना लिया जाए तो इसको erase कर दिया जाए ठीक है दोस्त, समझ लीजेगा इसको इसको थोड़ा clean करते है थोड़ा समझने में और मज़ाएगा दोस्त यह बहुत ही मज़ेदार chapter है जीतना बढ़ियां समझेंगे उतना ही मज़ाएगा दोस्त इससे बहुत सारा numerical बनेगा competitive level में तो बहुत सारा academics में तो आता ही है दोस्त बताने के क्या जरूरत है अब क्या है जब light को कैसे आना चाहिए था यहाँ इसको भी थोड़ा सा साफ कर दिया जाए नाम को अटके इसको जोड़ा सा clean कर लिया जाय जिए जोस्त ठीक है इस सब को अटांता है ठोड़ा मज भॉनाता है ठीक है देखे light को actually आना कैसे चाहिए था light को actually ऐसे आना चाहिए था ठीक है यह actually light का actual यह path से क्या हुआ towards normal यानि कि towards normal यह bend कर गई क्यों bend की because this ray अगर यह जो light है यह जो ray है rarer to dancer में जैसे ही आई यानि कि जब खाली road से भरी हुई road में आई traffic वाले road में आई तो इसकी energy घट गई इसकी velocity घट गई तो क्या होगा विचारत थक गया थका तो आके बैठ गया यहनी कि normal की तरब जुग गई light bends towards normal normal की तरब जुग जाती है when it comes from rear to dancer ठीक है तो normal की तरब bend कर गई ठीक है तो यह हमको बहुत important चीज है जो हमको समझना है यही चीज अगर हम इसको dancer to rear में लेकर जाते अब इसमें एक और हम medium डाल दें normal यह light अगर ऐसे आती ऐसे आती इसको सीधा light को ऐसे कर लें और एक normal यहाँ ड्रॉ कर दें ठीक है तो जब dancer से rear में आती तो normal से दूर भागती नॉर्मल से दूर एक टूरी लिए जाना कैसे था इसको ऐसे आना चाहिए था light कही दो होगा ना रास्ता ऐसे आती ऐसे चलिए आती बढ़ क्या हुआ यह normal से और दूर भाग गए देख रहे हैं यह वाला इतना ज़्यादा space लेके निकली यानि कि जब वो dancer से rarer में आती है तो normal से दूर जाती है क्या क्या समझे पहले यह देख लेते हैं अगर यह rarer to dancer में आती है rarer to dancer तो क्या होता है it moves away from the normal normal से moves away यह निक दूर भागती है rarer to dancer not moves away गलती लिख दिये दोस्त it doesn't moves away it bends towards the normal it bends towards the normal normal की तरब मुड जाती है अगर वो rarer to dancer में आती है तो when it comes from dancer to rarer अगर यही जब देंसर to rarer होता है तो क्या होता है it moves away from the normal क्या होता है it moves it moves away from the normal normal से दूर भागती है dancer में normal के नजदिक भागती है rarer में normal से दूर भागती है जब वो dancer to rarer में आती है तो यह सब इसकी bending property है दोस्त थोड़ा ध्यान में रखना है यह ज़रूरी होगा हम लोग को आगे समझने में और बहुत help करेगा यहां तरह पुरे clear हो रहा है दोस्त इस तरह से हम लोग reflection समझ रहे हैं एक बद देख लीजे बड़ी ऐसे क्योंकि हम लोग आगे अभी continue करने वाले हैं दोस्त मतलब हम लोग क्या सीखें यहां पर light जो है हमारा कैसे जब rarer to dancer में आती है rarer to dancer में आती है तो क्या हो जाता है दोस्त rarer to dancer में आगा तो इसके actual path यह है यहां से इसमें आईगी तो normal के नजदीक हो जाएगी अब जब यहां dancer to rarer में जाएगी तो क्या होगा dancer to rarer में आएगी तो normal से दूर भागेगी clear है तो आज हम लोग दोस्त reflection समझें है अगले वीडियो में हम लोग इसके और भी कुछ properties के बारे में समझेंगे कैसे light bend करती है उसके बारे में समझेंगे और कुछ problem भी solve करेंगे दोस्त ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में इसको थोड़ा पढ़िएगा समझेगा वीडियो को आगे पीछे करके देखिएगा बहुत funda clear हो जाएगा दोस्त ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में जाहिन दोस्त